पालतु कुत्तों के हमलों से लोगों की महत की बढ़ती घटनाओं के बीच के सरकार ने राज्यों को पिटबुल, टेरियर, अमेरिकन बुल्डॉग, रॉट्विलर जैसे खुखार कुत्तों की 23 नसलों की बिक्री और उनके प्रजनन पर प्रतिवंद लगाने के निर्देश दे दिये हैं, पशु आयुक्त की अध्यक्षता में गठित विश्यसक के समिती ने ऐसी नसल के कुत्तों की आयात पर रोक लगानी के शिफारिश भी की है, People for Ethical Treatment of Animals यानी PETA, इंडिया की अपील और दिल्ली हाई कोट के दाइरे में एक रिट याचका के बाद केंद्र ने ये कदम उठाया है, साथ ही ये भी कहा गया है कि इन नसलों के कुत्तों को जिन लोगों ने भी बाल रखा है, उनको वादिकर्ड किया जाएगा ताकि वो आगे प्रजनन न कर सकें, केंद्र ने डॉग ब्रीडिंग, मार्केटिंग रूल्स 2017 और पैट शॉप रूल 2018 को सक्ती से लागू करने के लिए कहा है, पैटा इंडिया के शौरिया ग्रवाल ने कहा है कि मनुश्यों की सुरक्षा के लिए केंद्र ने ये सरहानिय कदम उठाया है, ये भी बता दें कि पिटबूल अमेरिकन, बिटेन, जर्मनी, डेन्माक, स्पेन, कैनिडा, इटली और फ्रांस समयत 41 देशों में बैन है, इसके अलावा अन्य ऐसी नसले हैं जो दूसरे देशों में बैन हो चुकी है, इन्हें रिहाईशी इलाकों में रखना वर्जित किया गया है, पिटबूल जब एक वार किसी को अपने शिकंजे में ले लेता है, तो उसके जबडे इतने ताकतवार होते हैं कि वो इस तरह से लौक हो जाते हैं कि उससे छुड़ा पाना आम लोगों के बस की बात नहीं होती है, अमेरिका में कुत्तों के काटना से हुई मौतों में पिटबूल का योगदान 66 फीसदी है, अगर आंकड़े की बात करें तो 346 ऐसे मामले रहे हैं जिनमें पिटबूल के काटने से सामने वाले व्यक्ति की मौत हो गई, सायुक करूस में पिटबूल और रॉटविलर के कुत्तों के काटने से हुई मौतों के हिस्से में 66 फीसदी रहा है, बीते दिनों दिल्ली और लखनव से भी ऐसी खवरे आई थी जहां हुखार पालतो कुत्तों ने अपने मालिक या फिर किसी अन्य व्यक्ति पर हमला कर दिया था, जिसकी वज़े से उनकी जान तक चली गई थी, अगर ऐसी ही घटनाओं की बात करें तो करेंब एक महीने पहले दिल्ली में एक पिटबुल के द्वारा काटे जाने के बाद एक बच्ची कंभीर रूप से घैल हो गई थी, उसका पैर तीन जगहें से तूटा था, उसे 17 दिन तक अस्पताल में रहना पड़ा, इससे कुछ दिन पहले एक व्यक्ति ने राजधानी में अपने पड़ोसी पर हमला करने के लिए अपने पिटबुल को उकसाया था, जिसके बाद उस कुट्टे ने आदमी को काट लिया था, एक सब तहा पहले गाज़ियाबाद में एक पिटबुल ने दस वर्षय बच्चे को गंभीर रूप से जखमी कर दिया था, जिसके बाद बच्ची को अस्पताल में भरती कराया गया था, दिसंबर में भी एक सत्तर वर्षय महिला को पिटबुल ने गंभीर रूप से घायल कर दिया था, एक अन्य मामले में लखनौ में एक नेजी जिम के मालिक के पिटबुल कुट्टे ने उसकी मां की ही जान ले ली थी, इन सभी मामलों को देखते हुए किंद सरकार ने ये बड़ा कतम उठाया है, यानि अब जो लोग इस तरह के कुट्टे पाल रहे थे उनको भी नियमों का पालन करना होगा और वो आगे उनकी ब्रीडिंग नहीं करवा सकते हैं, विरो रिपोर्ट, इंडिया बोश्च नियूज